राश्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्थु थे ध्वनी कारिक्रमों की शंखला भाशा जगत्थ। बाल भारती के पाठ का भाव सहित वाचन पाठ का शीर्षक है काबली वाला इस कहानी के लेखक है गुरुदेव रवींद्रनाथ ठाकुर मेरी पाच बरस की लड़की मिनी से घड़ी भर भी बोले बिना नहीं रहा जाता एक दिन वह सवेरे सवेरे ही बोली बाबुजी रामदयाल दर्बान है न वह काक को कववा कहता है वो कुछ जानता नहीं न बाबुजी मेरे कुछ कहने से पहले ही उसने दूसरी बात छिड़ दी देखो बाबुजी भोला कहता है आकाश में हाथी सून से पानी फेकता है इसी से वर्षा होती है अच्छा बाबुजी भोला जूट बोलता है न और फिर वह खेल में लग गई मेरा घर सड़क के किनारे है एक दिन मिनी मेरे कमरे में खेल रही थी अचानक वह खेल छोड़कर खिड़की के पास दोड़ी गई और बड़े जोर से चिलाने लगी कंधे पर मेवों की जूली लटकाए हाथ में अंगूर की पिटारी लिए एक लंबा सा काबुली धीमी चाल से सड़क पर जा रहा था जैसे ही वह मकान की और आने लगा मिनी जान लेकर भीतर भाग गई उसे डर लगा कि कहीं वह उसे पकड़ न ले जाए उसके मन में यह बात बैट गई थी कि काबुली वाले की जूली के अंदर तलाश करने पर उस जैसे और भी दो चार बच्चे मिल सकते हैं काबुली ने मुस्कराते हुए मुझे सलाम किया मैंने उससे कुछ सौदा खरीदा फिर वह बोला बाबो साहब आपकी लड़की कहा गई मैंने मिनी के मन से डर दूर करने के लिए उसे बुलवा लिया काबुली ने जोली से किश्मिश और बादाम निकाल कर मिनी को देना चाहा पर उसने कुछ न लिया डर कर वह मेरे घुटनों से चिपट गई काबुली से उसका पहला परिचे इस तरह हुआ कुछ दिन बात किसी जरूरी काम से मैं बाहर जा रहा था देखा के मिनी काबुली से खूब बातें कर रही है और काबुली मुस्कुराता हुआ सुन रहा है मिनी की जोली बादाम किश्मिश से भरी हुई थी मैंने काबुली को अठनी देते वे कहा इसे यह सब क्यों दे दिया अब मत देना फिर मैं बाहर चला गया कुछ देर तक काबुली मिनी से बातें करता रहा जाते समय वह अठनी मिनी की जोली में डालता गया जब मैं घर लोटा तो देखा के मिनी की माँ काबुली से अठनी लेने के कारण उस पर खूब गुसा हो रही है काबुली प्रते दिन आता रहा उसने किश्मिश बादाम दे दे कर मिनी के छोटे से हृदय पर काफी अधिकार जमा लिया दोनों में वही वही बातें होती और वे खूब हसते रहमत काबुली को देखते ही मेरी लड़की हसती हुई पूछती काबुली वाले ओ काबुली वाले तुम्हारी जोली में क्या है रहमत हसता हुआ कहता हाथी फिर वे मिनी से कहता तुम ससुराल कब जाओगी इस पर उल्टे वे रहमत से ही पूछती तुम ससुराल कब जाओगे रहमत अपना मोटा घूशा तान कर कहता हम ससुर को मारेगा इस पर मिनी खुब हस्ती हर साल सर्दियों के अंत में काबुली अपने देश चला जाता जाने से पहले वह सब लोगों से पैसा वसूल करने में लगा रहता उसे घर घर घूमना पड़ता मगर फिर भी प्रते दिन वह मिनी से एक बार मिल जाता एक दिन सवेरे मैं अपने कमरे में बैठा कुछ काम कर रहा था ठीक उसी समय सडक पर बड़े जोर का शोर सुनाई दिया देखा तो अपने उस रहमत को दो सिपाही बांधे लिये जा रहे हैं रहमत के कुर्ते पर खून के दाग हैं और सिपाही के हाथ में खून से सना हुआ छुरा कुछ सिपाही से और कुछ रहमत के मुह से सुना कि हमारे पड़ोस में रहने वाले एक आदमी ने रहमत से एक चादर खरी दी उसके कुछ रुपए उस पर बाकी थे जिने देने से उसने इंकार कर दिया था बस इसी पर दोनों में बाद बढ़ गई और काबुली ने उसे छुरा मार दिया इतने में काबुली वाले काबुली वाले कहती हुई मिनी घर से निकल आई रहमत का चेहरा ख्षण भर के लिए खिल उठा मिनी ने आते ही पूछा तुम सस्राल जाओगे रहमत ने हंस कर कहा हाँ वही तो जा रहा हूँ रहमत को लगा कि मिनी उसके उत्तर से प्रसन्न नहीं हुई तब उसने घूसा दिखा कर कहा ससुर को मारता पर क्या करूँ हाथ बंदे हुए हैं चुरा चलाने के अपराद में रहमत को कई साल की सजा हो गई काबुली का खयाल धीरे धीरे मेरे मन से बिलकुल उतर गया और मिनी भी उसे भूल गई कई साल बीट गए आज मेरी मिनी का विवाह है लोग आ जा रहे हैं मैं अपने कमरे में बैठा हुआ खर्च का हिसाब लिख रहा था इतने में रहमत सलाम करके एक और खड़ा हो गया पहले तो मैं उसे पहचान ही न सका उसके पास न तो जूली थी और न चेहरे पर पहले जैसी खुशी अंत में उसकी और ध्यान से देख कर पहचाना कि यह रहमत है मैंने पूछा क्यों रहमत? कब आए? कल ही शाम को जेल से छूटा हूँ उसने बताया मैंने उससे कह आज हमारे घर में एक जरूरी काम है मैं उसमें लगा हुआ हूँ आज तुम जाओ फिर आना वहे उदास हो कर जाने लगा दरवाजे के पास रुक कर बोला जरा बच्ची को नहीं देख सकता शायद उसे यही विश्वास था के मिनी अब भी वैसी ही बच्ची बनी है वहे अब भी पहले की तरे काबली वाले ओ काबली वाले चिलाती हुई दोड़ी चली आएगी उन दोनों की उस पुरानी हसी और बाचीत में किसी तरे की रुकावट न होगी मैंने कहा आज घर में बहुत काम है हाज उससे मिलना न हो सकेगा वहे कुछ उदास हो गया और सलाम करके दरवाजे से बाहर निकल गया मैं सोची रहा था कि उसे वापस बुलाओं इतने में वहे स्वैम ही लोटाया और बूला यह थोड़ा सा मेवा बच्ची के लिए लाया था उसको दे दीजिएगा मैंने उसे पैसे देने चाहे पर उसने कहा आपकी बहुत महरबानी है बाबु साहब पैसे रहने दीजिए फिर जरा ठहर कर बूला आपकी जैसे मेरे भी एक बेटी है मैं उसकी याद करकरके आपकी बच्ची के लिए थोड़ा समेवा ले आया करता हूँ मैं यहाँ सौदा बेचने नहीं आता उसने अपने कूर्ते की जेब में हाट डाल कर कागस का एक टुकड़ा निकाला देखा कि कागस पर चोटे से हाथ के नन्ने से पंजे की चाप है हाथ में थोड़ी सी कालिक लगा कर कागस पर उसकी चाप ले लिगए है अपनी बेटी की इस याद को च्छाती से लगा कर रहमत हर साल कलकत्ते की गली कूचों में सौदा बेचने आता है देखकर मेरी आखें भराई सब कुछ भूल कर मैंने उसी समय मिनी को बाहर बोलाया विवाह की पूरी पोशाक और गहने पहने मिनी शरम से सीकुडी मेरे पास आकर खड़ी हो गई उसे देखकर रहमत काबुली पहले तो सक पका गया उससे पहले जैसी बाचीत करते न बना बाद में वह हस्ता हुआ बोला लली सास के घर जा रही है क्या मिनी अब सास का अर्थ समझती थी मारे शरम के उसका मुह लाल हो ठा मिनी के चले जाने पर एक गहरी सास भर कर रहमत वहीं जमीन पर बैठ गया उसकी समझ में यह बात एका एक स्पष्ठ हो उठी कि उसकी बेटी भी इतने दिनों में बड़ी हो गई होगी इन आठ वर्षों में उसका क्या हुआ कौन जाने वह उसकी याद में खो गया मैंने कुछ रुपए निकाल कर उसके हाथ में रख दिये और कहा रह्मत तुम अपनी बेटी के पास देश चले जाओ कि बेटी के बेटी के बेटी के लिए जाने भाशा जगत इस शंखला के अंतरगत अभियाव सुन रहे थे ये कारिक्रम द्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे नर्मान सहयोग वंदना अरिमर्दन और दाउदयाल चत्रुवेदी तथा कारिक्रम नर्देशक प्रभुदयाल खट्टर ये कारिक्रम राश्ची शेक्षी कनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत द्वारप्रस्तुत किया गया